सब्सक्राइब करें हमारे योट्यूब चनल साधना गोल्ड को और पाएं वीडियोस सबसे पहले बेल आइकम डबाना ना भूले ये जो वाणी से पाप होते है नामा इनहीं पापों की सजब होगने के लिए हमें वैतर्णी नाम के नर्क में जाना पड़ता है कौन सा नर्क होता है वैतर्णी इस वैतर्णी नर्क में क्या विवस्था हैं आपके लिए जब आपको फोड़ा हो जाता है ना तो माबाद भर जाती है वाइट कलर की देखा आपने पस जिसे बोलते हैं पस बन गई वह माबाद उस पस की नदियां है उस नदियां में जीव मात्र को डाल दिया जाता है आप और हम यदी वाणी से पाप करते हैं जूट बोलने का कपट करने का चल करने का जूट असत्य और निंदा और चूली का यह जो पाप हम वाणी से करते हैं इस पाप के लिए हमें वै मजाता है ले लो मजा सजा मिलेगी तब पता चलेगा निंदा करने में बड़ा मजाता पडोसी की निंदा कर लो एक एक घंटे दो दो घंटे तीन तीन घंटे और तीन तीन घंटे निंदा करने के बाद आदमी ये जरूर कहता हमें क्या करना है जब करना नहीं था तो किया क्यों काहे किया तीन तीन घंटे निंदा हाँ तैयारी बना लो ये मावाद की जिसे पीव की नदियां बोलते हैं इस मावाद की पस की नदियों में तुम्हें जा करके गोता लगाना पड़ेगा यदि तुमने ये पाप किया और इस पाप से बचना चाहते हो इसलिए कहते हैं कि गवदान किया करो गाय के पूँच पकड़ के ही केवल वेतरणी को पार किया जा सकता है और कोई दूसरा उपाए नहीं है इसलिए जीवन में मरने के पहले गवदान जरूर करना हम जो सामान ये पाप कर लेते हैं इने पापों से बचने के लिए यह प्राइश्चित है कि गवदान कर लो वाणी से तो देखो पाप सब ही इसलिए कहा करते हैं कि तुम्हे वाणी मिल गई है तो कुछ भी ना बोला करो कहीं भी ना सुरू हो जाया करो बिना विचारे जो करें सो पाँछे पच्छिताएं काम बिगारें आपनों जग में होत हसाएं इसलिए विना विचारे कुछ ना करो बोलो तो विचार करके बोलो किसी की निन्दा करने से हमें क्या फायदा हो रहा क्यों पाप ला दे हम हमारी गठरी पाप की बढ़ती जा रही है और हमें कोई खवर ही नहीं हाँ इसलिए पाप ना किया करो मन सा मन से भगवान कश्मन वाचा वाणी से भगवान भगवत कथा भगवत नाम करमना करम भी वही हो जो भगवान के लिए हो